Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, अभी अभी जो आपने वीडियो देखा ये कोई पब्लिक प्लेस का वीडियो नहीं था, बल्कि श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं उनके घर का नज़ारा था। जस्ट इमेजिन करिए श्रीलंका के अंदर हालात क्या हो चुके हैं। वहां पर जो प्रोटेस्टर्स हैं वो श्रीलंका के राष्ट्रपति के घर में घुस गए, पुलिस कुछ नहीं कर पा रही है, उनको वहां से भागना पड़ा है। ये आप देख सकते हो, protesters storm Sri Lankan president Gotabaya Rajapaksa's residence, seven injured. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली अभी हुआ क्या क्या है, और साथ ही में मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा ये इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे में। पहले के जो इकोनॉमिक क्राइसिस थे उसको आप कैसे यहाँ पर रिलेट कर पाओगे। ये जो श्रीलंका के अंदर क्राइसिस आई है एग्जैक्टली उसका मेन जो कोर कारण है वो मैं आज आपको बताने वाला हूं। काफी कुछ जानने को है इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, दो दिन के बाद मतलब परसों से हर रोज सुबह आठ बजे आपके लिए Live Classes लाई जाएगी UPSC Foundation Batch के लिए। तो यहां पर आप देख सकते हो टोटल आपकी जो तैयारी है उसको पूरा कराने के लिए 900 plus hours of live teaching कराया जा रहा है। हर एक सब्जेक्ट पूरा कराया जाएगा। Prelims के लिए स्पेसिफिकली हम आपके लिए एमसीक्यू बेस्ड लर्निंग लाए हैं, डेली Current Affairs पूरा प्रोग्राम चलाया जाएगा। Prelims टेस्ट के पहले यहां पर जो भी होगा वो आपको दिया जाएगा। इसके अलावा आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके Mains exam के लिए सभी कुछ just imagine at a very affordable rate of nineteen thousand. यहां पर अगर आप ये चाहते हो कोर्स जो कि पच्चीस हजार का है, लेकिन आपको सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में मिल जाएगा। आप हमारे ऐप और वेबसाइट पर जाइए और कोड इस्तेमाल करिए अंकित लाइव, तो आप जल्द से जल्द इसको अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए सैटरडे को, मतलब कि आज ही की सुबह की बात है, जो Gotabaya rajapaksa का पूरा रेसिडेंस है, जो श्रीलंकन प्रेसिडेंट का इस समय रेसिडेंस है, उसके अंदर जो प्रोटेस्टर्स हैं वो घुस आए थे। उन्होंने पूरे बिल्डिंग को यहां पर सराउंड कर लिया था और जिसकी वजह से कई लोग इंजर्ड हुए हैं, इंक्लूडिंग पुलिसमैन, जहां पर दोनों पुलिस और प्रोटेस्टर्स के बीच में काफी ज्यादा यहां पर लड़ाई देखने को मिली थी। ये अगर आप श्रीलंका का मैप देखोगे तो मैं जहां पर लोकेशन बता रहा हूं, यह है श्रीलंका का जो ये वेस्टर्न साइड में ये हिस्सा है, यहां पर सिटी है कोलंबो, उसी की हम बात कर रहे हैं। तो कोलंबो में यहां पर जो इंसिडेंस है वो देखने को मिला। थाउजेंड्स ऑफ प्रोटेस्टर्स बताया जा रहा है, पुलिस के साथ यहां पर क्लैश देखने को मिला, जो बैरिकेड्स हैं उसको हटाया गया वहां पर, और एक प्रकार से जो उनका पूरा रेसिडेंस था उसको तहस नहस कर दिया गया है प्रोटेस्टर्स के द्वारा। अब एक्चुअली हुआ क्या कि ये जो भी इंसिडेंट हुआ है वो पहले से कहीं ना कहीं पुलिस को इसके बारे में पता था, मतलब कि सैटरडे को ये पूरी रैली होने वाली है, उसमें कोई कोई इंसिडेंट हो सकता है, ऐसा ये अंदाजा था। और इसी की वजह से Gotabaya rajapaksa को बताया जा रहा है कि पहले ही, मतलब फ्राइडे नाइट तक ही यहाँ पर उनको बिल्डिंग से निकाल लिया गया था, हटा दिया गया था कि कल के डेट में अगर यहाँ पर प्रोटेस्टर्स उनके घर में घुस जाते हैं तो एटलीस्ट उनके जान को खतरा ना हो। तो अभी उनको वहाँ से कहाँ ले गया गया है, क्या वो क्या वो देश छोड़कर भाग गए हैं, ये नहीं पता, लेकिन डेफिनेटली अपना जो रेसिडेंस है उसको तो छोड़कर वो भाग गए थे। और ये जो भी प्रोटेस्टर्स थे उन्होंने लाइव स्ट्रीमिंग किया, फेसबुक पर दिखाया वो क्या कर रहे हैं, राजपक्षा के खिलाफ बहुत सारे नारे लगाए जा रहे थे। और यहाँ पर आप देख सकते हो उनका रूम है, कॉरिडोर से हर जगह जो प्रोटेस्टर्स हैं वो आराम से वॉक कर रहे थे उनके बिल्डिंग्स पर। और यहाँ पर इनफैक्ट पुलिस ने शॉट्स भी फायर किए हवा में ताकि जो प्रोटेस्टर्स हैं, एंग्री क्राउड है, उनको वहां से हटाया जाए, लेकिन वो कुछ काम में नहीं आ पाया। तो अल्टीमेटली क्वेश्चन आता है कि ये प्रोटेस्टर्स चाहते क्या है, मतलब कि ये करने का उनका मेन मकसद क्या है। देखो मार्च के महीने से आप अगर देखोगे तो श्रीलंका के अंदर जिस तरीके से इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है, जो लोग वहां पर जिस तरीके से गुजर रहे हैं, उसकी वजह से उन्होंने रेजिग्नेशन मांगना स्टार्ट किया था। लेकिन जो प्रेसिडेंट हैं Gotabaya rajapaksa, वो अपनी सत्ता छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। यहाँ पर लोग बार बार नारे लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि जो राजपक्षा ब्रदर्स का जो भी पूरा किया हुआ है पॉलिटिक्स के अंदर है, उसकी वजह से उनको वहाँ पर अपने पद से हट देना हट जाना चाहिए। और स्पेशली अभी के समय आप देखिए जो फ्यूल के प्राइसेज हैं, कोई भी अगर आप चीज़ देखोगे तो स्काई रॉकेट, मतलब बहुत आसमान छू रहा है इस समय। और साथ ही साथ स्कूल को बंद करना पड़ा, पेट्रोल डीजल वहां पर मिल ही नहीं रहा है क्योंकि बंद हो गया है, मतलब वहां पर भेज भेज ही नहीं रहा है कोई देश। यहाँ पर सबको लग रहा है कि जो भी पेट्रोल डीजल वहां पर भेजेगा तो वहां पर उसको कोई रिटर्न नहीं है। एक प्रकार से भारत कुछ हद तक मदद करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अल्टीमेटली वो कितना कर पाएगा। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये जो इकोनॉमिक क्राइसिस है उसको थोड़ा हमें समझना है कि श्रीलंका के अंदर। इसके लिए मैं आपको ले जाना चाहता हूं 2008 में आपको याद हो तो जो पूरा सब प्राइम मॉर्टगेज क्राइसिस आया था यूएसए के अंदर, जिसको ग्रेट रिसेशन कहा जाता है, और उसी की वजह से धीरे धीरे विश्व की जो अलग अलग इकोनॉमीज हैं वो कोलैप्स होने लगी, और इसी की वजह से इसको बोला गया ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज अगर हम श्रीलंका के साथ कंपेयर करना है हमें, तो वो देखना होगा पिग्स कंट्रीज के साथ। पिग्स कौन सी कंट्रीज हैं? पोर्चुगल, स्पेन, इटली और ग्रीस, ये चार कंट्रीज मिलकर पिग्स कंट्रीज बनाती हैं। अगर वहां पर आप देखोगे जिस तरह का सिचुएशन था वैसा ही कुछ आपको अभी श्रीलंका के अंदर देखने को मिलेगा, मतलब सेम, सेम नहीं, लेकिन स्टिल आप काफी सारी चीजें वहां से ले सकते हैं। और वो क्या है? वो है पॉपुलिस्ट पॉलिसीज। मतलब जिस तरह की पॉलिसीज ये चार देश उस समय अपना रहे थे, पॉपुलिज्म को ज्यादातर ला रहे थे, और एक प्रकार से इसका मेन कारण था कि जो लीडर्स हैं वहां पर वो अपनी सत्ता बचा कर रखें, लोगों को लुभा कर रखें, हम आपको फ्री में चीजें दे रहे हैं, सस्ते में दे रहे हैं। तो एक प्रकार से ये एक बहुत बड़ा कारण बन गया था क्राइसिस का आगे चलकर। तो एक प्रकार से मेन चीज ये है कि अपना पावर बचाने के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार थे, किसी भी कॉस्ट पर करने के लिए तैयार थे। अब हुआ क्या कि 2008 में जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस, तो उसकी वजह से इन देशों ने यह सोचा, इनकी इनके जो लीडर्स हैं उन्होंने ये सोचा कि हम खूब सारा बोरो करना स्टार्ट कर देते हैं, पैसे नहीं है बोरो करना स्टार्ट करते हैं, लोगों को एक प्रकार से सहूलियत मिल जाएगी, आराम मिलेगा। तो इन्होंने अनप्रेसिडेंट एक प्रकार से आप कह सकते हो कि बोरोइंग करना स्टार्ट कर दिया। ये नहीं सोचा कि वो जो बोरो कर रहे हैं क्या वो कल के डेट में रिपे कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, और कुछ वैसा ही यहां पर देखने को मिला। इतनी ज्यादा बोरोइंग हो गई, फाइनली 2011 में जाकर इन चार देशों ने नेशनल बैंक्रप्सी डिक्लेयर कर दिया। जी हाँ, इन चार देशों ने नेशनल बैंक्रप्सी डिक्लेयर कर दिया और एक प्रकार से इसकी शुरुआत हो जाती है फिर यूरोजोन डेट क्राइसिस। मतलब कहां 2008 में जो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था उससे निपटने के लिए अल्टीमेटली ये लोग यूरोजोन डेट क्राइसिस के अंदर चलेगा। मतलब इतना ज़्यादा कर्ज ले लिया कि वो रिपेमेंट ही नहीं कर पा रहे थे। तो इससे हमें क्या समझने को मिलता है? इससे यही समझने को मिलता है कि जो देश है, जो इकोनॉमी है, वो आपका चलता है इकोनॉमिक्स के बेसिस पर, इकोनॉमी के बेसिस पर। और इकोनॉमी क्या है, एक प्रकार से मनी है। मनी आप उधार लेकर नहीं कर सकते, आप उधार लो लेकिन प्लानिंग के हिसाब से उधार लेना चाहिए। मतलब कि जो मनी होता है उसका कुछ ना कुछ वैल्यूएबल एसेट होना चाहिए, क्रेडिट होना चाहिए, कैश होना चाहिए। श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस भी कहीं ना कहीं यहां पर अगर आप देखोगे तो उनका जो नेशनल एक्सपेंडिचर था वो कहीं ज़्यादा हो गया था नेशनल इनकम से। जितना इनकम है उससे कहीं ज़्यादा एक्सपेंडिचर करना, यहाँ पर जितना ज़्यादा वो एक्सपोर्ट कर रहे थे उससे कहीं ज़्यादा इंपोर्ट कराना, और यही एक कारण बनेगा आज के डेट में उनके पास फॉरेक्स रिजर्व नहीं बचा है, डॉलर नहीं बचा है, जिससे वो कोई भी चीज़ मंगा सके बाहर के देशों के साथ मिलकर। तो क्वेश्चन यहां पर यह भी है कि श्रीलंका ने आखिरकार किया क्या था। देखो श्रीलंका का अगर आप बजट डेफिसिट देखोगे ये बहुत ज़्यादा हाई चला गया था। वॉर के समय, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के समय बजट डेफिसिट बहुत ज़्यादा था। बजट डेफिसिट का मतलब ये हुआ कि जितना रेवेन्यू हो रहा है सरकार को उससे कहीं ज़्यादा सरकार खर्च कर रही थी। उनका जो फॉरेक्स रिजर्व है वो लगातार कम होता जा रहा था। आईएमएफ से ये लगातार लोन लेते जा रहे थे। सबसे पहले इन्होंने लोन लिया था आईएमएफ से 2009 में 2.6 बिलियन डॉलर का, फिर 1.5 बिलियन डॉलर का आईएमएफ से लोन लिया, और कई सारे कंडीशंस को भी फुलफिल करना था आईएमएफ का, वो भी इनको फुलफिल करना था। तो इतना ज्यादा जो ह्यूज बोरोइंग हो गया था श्रीलंका का, it is one of the main reason कि आज के डेट में आपको ये क्राइसिस देखने को मिल रहा है। और ये पहली बार श्रीलंका के अंदर क्राइसिस नहीं है, ये आपको 2009 में और 2016 में भी क्राइसिस देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो ये क्राइसिस आप देख रहे हो 2022 में, ये अभी तक का सबसे वर्स्ट है। इसमें आप इन्फ्लेशन देखिए तो 17.5% चला गया था फरवरी के महीने में श्रीलंका के अंदर। सिर्फ यही नहीं, अगर आप 2005 से 2015 के बीच में आप देखोगे ये जिस तरह का शासन रहा है उस समय आपको याद होगा महिंदा राजपक्षा जो है वो प्रेसिडेंट थे, चाइना के काफी ज्यादा करीब थे। तो जिस तरह का हॉरर, जिस तरह की चीजें की गई 2005 से 15 के बीच में, उसी का ही परिणाम आप कह सकते हो कि आज के डेट में श्रीलंका को भुगतना पड़ा है। राजपक्षा की जो फैमिली है उन्होंने इतना ज्यादा डेट लिया, वो सोच रहे थे कि श्रीलंका को सिंगापुर बना देंगे, लेकिन सिंगापुर तो ऑब्वियस सी बात है नहीं हो पाया। उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पर फालतू के खर्च करना स्टार्ट किए थे। मैं आपको कुछ एग्जांपल्स बताता हूं। मताला राजपक्षा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये एयरपोर्ट अगर आप देखोगे तो विश्व के अंदर एम्प्टीएस्ट एयरपोर्ट में जाना जाता है। सोच के देखिए, एम्प्टीएस्ट एयरपोर्ट मतलब एयरपोर्ट बना दिया, खर्चा कर दिया है, जाने के लिए कोई इंसान नहीं है वहां पर। और लोन किससे लिया था? चाइना से लोन लिया था। दूसरा हम्बनटोटा पोर्ट के बारे में तो आप सब जानते हो, 1.1 बिलियन डॉलर का लोन लिया गया चाइना से, लेकिन क्या वो पेमेंट कर पा रहे थे श्रीलंका? नहीं कर पाए। फाइनली क्या हुआ, 99 ईयर के लीज पर चाइना चाइना को जो है ये लोन जो है ये जो पूरा पोर्ट है वो वापस देना पड़ा कि निन्यानवे साल के लिए आप रख लो। इसके अलावा कोलंबो पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट आपको याद होगा, कोलंबो पोर्ट वाला जो प्रोजेक्ट था जिसमें भारत जापान मिलकर मदद कर रहे थे, भारत जापान को तो वहां से निकाल दिया और चाइना के ऊपर ये निर्भर हो गए थे। और फाइनली क्या हुआ कि उस प्रोजेक्ट में भी बार बार प्रॉब्लम आ रही थी, राजपक्षा की सरकार थी, थी तो वो चाइना को दे देते थे, फिर श्री सेना की सरकार आई तो उन्होंने भारत की मदद की। तो ऐसा कुछ देखने को मिल रहा था। कहने का मतलब यह है कि श्रीलंका फालतू की चीज़ों पर बहुत ज़्यादा खर्च कर रहा था, उसका कोई रिटर्न नहीं था बेसिकली। और इन सारी चीज़ों में अगर आप देखो, जो जो भी मैंने आपको एग्जांपल बताया उसमें सबसे जो कॉमन चीज़ है वो क्या है, वो है चाइना फैक्टर। चाइना फैक्टर आपको हर प्रोजेक्ट में आपको देखने को मिलेगा श्रीलंका के अंदर। और चाइना तो जाना ही जाता है डेट ट्रैप करके, यहाँ पर आपको पता ही होगा। और जिस तरह की ट्रेजेडी आज झेल रहा है श्रीलंका, उसका एक बहुत बड़ा कारण है चाइना। और चाइना सोचिए पहले अपने आप को दोस्त बोलता था और आज के डेट में चाइना कहीं दिख भी नहीं रहा है। चाइना कहीं कुछ मदद कर दे श्रीलंका को, ऐसा दिख ही नहीं रहा है कि श्रीलंका को किसी प्रकार की मदद करेगा। भारत के पास बार बार ये लोग आ रहे हैं, भारत से बार बार पूछ रहे हैं कि हमें कुछ पेट्रोलियम दे दीजिए, कोयला दे दीजिए, ताकि वो उनका इकोनॉमी थोड़ा बहुत चल पाए। लेकिन आई थिंक शायद अभी रिसेंटली मैंने जो न्यूज़ देखा था उसमें यही था कि भारत ने भी यही कहा था कि जब तक यहाँ पर पूरी तरह से चीज़ें सही नहीं होंगी, भारत भी अब किसी तरह की मदद नहीं कर पाएगा। इसके अलावा श्रीलंका के ऊपर एक और जो भार आ गया वो था पैंडमिक का। पैंडमिक ने काफ़ी ज़्यादा तोड़ दिया श्रीलंका को, एक तरह से आप ये कह सकते हो। उसके बाद रशिया यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है, इसने तो और ज़्यादा दोहरी मार दी थी। जैसे कि यहाँ पर जो एक्सपोर्ट करता था, जो जो अगर आप टी देखोगे, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिससे इसको इनकम होती थी श्रीलंका को, और सबसे ज़्यादा टी कहाँ भेजते थे ये लोग, रशिया भेजते थे। लेकिन रशिया और यूक्रेन तो वॉर कर रहे थे, तो रशिया टी मंगा नहीं रहा है। स्पाइसेस हो गया, इन सब का एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है। टूरिज्म, कोविड के समय इनके पास टूरिज्म ही नहीं आ रहा था, लोग नहीं जा रहे थे श्रीलंका के अंदर, ये एक बहुत बड़ा कारण था। इसके अलावा कई सारे ऐसे हार्श डिसीजन लिए गए सरकार के द्वारा पैंडमिक के दौरान, इसकी वजह से भी आप कह सकते हो क्राइसिस में आ गए लोग। सबसे पहला डिसीजन लिया गया था अप्रैल 2021 में। इसमें इन्होंने ये सोचा Gotabaya rajapaksa ने कि हम पूरे श्रीलंका को ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर बना देंगे, मतलब कि वहां पर जो भी कुछ होगा वो ऑर्गेनिक होगा, वहां पर किसी प्रकार का पेस्टिसाइड कुछ भी आपको नहीं डालना है। और इनका मेन एम था कि एक तो ऑर्गेनिक बनाया जाए और दूसरा कि जो पेस्टिसाइड के ऊपर ये डिपेंडेंट रहते हैं, जो फर्टिलाइजर के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं, भारत से फर्टिलाइजर कहीं कई देशों से आता है, तो उसकी वजह से इनका डॉलर जाता था, तो वो डॉलर के ऊपर निर्भर, वो उनके ऊपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो आपका फर्टिलाइजर है उसकी जरूरत पड़ेगी नहीं। लेकिन ये जो मूव हुआ अचानक से कर दिया गया, पूरे श्रीलंका के अंदर कर दिया गया, और फार्मर्स, किसान को डर हो गया कि इसकी वजह से प्रोडक्शन गिर, गिर जाएगा, और यही हुआ। टी कल्टीवेशन जो सबसे इंपॉर्टेंट है श्रीलंका के अंदर, उनका यहाँ पर जो, जो प्रोडक्शन था वो नीचे हो गया। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा पेपर, सिनेमन, वेजिटेबल्स सब में करीब 30 टू 40% की गिरावट आ गई, क्योंकि यहाँ पर उनके पास फर्टिलाइजर नहीं था। और इतनी ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ सरकार का, और आउटपुट नहीं होने के कारण फाइनली सरकार को पार्शियली लिफ्ट करना पड़ा। ये जो बैन लगाया था फर्टिलाइजर के ऊपर, उसको थोड़ा सा लिफ्ट करना पड़ा। ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग अगर आप देखिए तो यहाँ पर श्रीलंका लगातार इंपोर्ट कराया जा रहा था, एक्सपोर्ट नहीं कर रहा था। एक, एक तो एक्सपोर्ट नहीं करना मतलब डॉलर नहीं आ रहा है श्रीलंका के पास, टूरिज्म की वजह से डॉलर नहीं आ रहा है, तो डॉलर पूरी तरह से रास्ता रुक गया, लेकिन जो इंपोर्ट था इनका वो जारी रहा, वो रिजर्व में से बार बार डॉलर पे, पे किया करते थे। और फाइनली अब समय ये आ गया कि इनके पास कोई डॉलर बचा ही नहीं है। तो ये पूरा सिचुएशन है पूरा क्राइसिस आने का। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और कंक्लूजन क्या निकलता है, देखिए पॉलिटिक्स के अंदर चाहे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स हो, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स हो, कोई भी परमानेंट फ्रेंड या एनिमीज नहीं होता है, आपने सुना ही होगा, सिर्फ परमानेंट इंटरेस्ट होता है। तो श्रीलंका का जिस प्रकार का क्लोजनेस था चाइना के साथ, ये एक सबसे बड़ी भूल थी उसकी। और इसीलिए आप देखिए भारत ने अभी तक अपना सेफ डिस्टेंस बनाकर रखा है, चाइना के किसी भी प्रोजेक्ट में शामिल नहीं हुआ है, चाहे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव ही क्यों ना हो, इतना बड़ा प्रोजेक्ट, वहां पर भारत को पता था कि ये डेट ट्रैप में फंसाने की कोशिश है। तो ये पूरा सिनेरियो है दोस्तों। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये वीडियो। अब देखते हैं क्या होता है, क्योंकि अब श्रीलंका के राष्ट्रपति घर, घर के ऊपर तो कब्जा किया गया है प्रोटेस्टर्स के द्वारा, अब क्या होगा, कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज आएगी, जो भी होगा वो आपको अपडेट मिल जाएगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि हम यहाँ पर गवर्नमेंट वगैरह की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो इनमें से कौन-कौन सा फीचर्स कैपिटलिज्म का है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज है वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको PDF चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की जो तैयारी है दोस्तों वो बहुत आसान हो गई है। study iq का ये जो बैच है जिसमें लाइव पढ़ाया जाएगा आपको, इलेवेंथ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो रहा है ये, जल्द से जल्द इसको ज्वाइन करिए ताकि आप कोई भी क्लास मिस ना करें। और मान लीजिए अगर कोई मिस हो जाता है तो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाएगा, लेकिन लिमिटेड सीट्स हैं, प्राइस कभी भी इंक्रीज हो सकते हैं। Use this code Ankit live ताकि ये कोर्स आपको मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Hello everyone, this is Priyam Mishra and I am making this small video just to say thanks to StudyIQ for offering this wonderful course on UPSC Foundation. The best features of this platform of this course are its first of all its affordable rates, then extensive coverage of all the topics along with doubt resolution in the live class itself. And then the one-to-one mentorship program that is being offered by this platform is one of the best thing that I like the most. So thanks again StudyIQ for making this journey of UPSC a little, a little more smoother and easier and affordable for us.
Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।